Om Shanti. My India healthy India के अंतर्गत इस स्वास्थ्य परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, तुझे क्या चाहिए ज़िंदगी, तो हो सकता है कि आप कहें कि मुझे धन चाहिए, पैसा चाहिए। लेकिन आज के इस दौर में मैं समझती हूँ कि हर एक को खुशी चाहिए, सुख से जीवन जीना चाहते हैं और जीवन का हर एक पल उत्सव है और उसको खुशी से ही जीना चाहिए। लेकिन जीवन में कुछ ऐसे पल होते हैं जो इमोशनल होते हैं या कुछ चैलेंजिंग होते हैं, लेकिन ज़रूरत है हमारी सोच पर कि हमारी सोच बहुत अच्छी होनी चाहिए। हमें अपनी तन और मन को स्वस्थ रखना है और अगर हम अपने तन को, मन को स्वस्थ नहीं रख पाते हैं तो आगे चलकर कुछ समस्याएं गंभीर रूप ले लेती हैं, जो कि हमने पिछले एपिसोड में भी जाना है। और आज हम बात करेंगे Anaemia के बारे में। डब्ल्यू एच ओ रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया में लगभग दो अरब लोग Anaemia से ग्रस्त हैं और उसमें भी ज़्यादातर महिलाएं Anaemia की पेशेंट पाई जाती हैं या उससे बहुत ज़्यादा ग्रस्त हैं। तो इसके लिए हमारे बीच में एक बार फिर से डॉक्टर पुष्पा पांडे जी हैं। आप एक स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति, नमस्कार।
नमस्कार। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, सबसे पहले एक बेसिक जानकारी की Anaemia क्या है?
Anaemia शब्द ग्रीक वर्ड से लिया हुआ है जिसका मतलब होता है कि नो ब्लड।
जी,
और डब्ल्यू एच ओ के डेफिनेशन के अनुसार Anaemia अर्थात होता है कि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी हमारे ब्लड में जो होती है वो कम हो जाती है।
हम्म, हम्म।
हमारे ब्लड में अगर हम सिंपल रूप में समझें कि ब्लड दो भागों से मिलकर बना होता है।
जी।
एक जो लिक्विड भाग होता है वो प्लाज्मा कहलाता है और दूसरा जो सेल्स होते हैं वो आरबीसीज कहलाते हैं। तो आरबीसीज जो होते हैं उनमें ऑक्सीजन ले जाने की कैपेसिटी होती है, वो सारे अंगों को ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं। तो अगर किसी भी कारण से आरबीसीज या तो कम हो गए तो भी ऑक्सीजन ले जाने की कैपेसिटी कम हो गई, या उसमें हीमोग्लोबिन जो होता है या आयरन कंटेंट कम हो जाता है तो भी उनकी कैपेसिटी कम हो जाती है।
हम्म, हम्म।
तो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम होना यही वास्तव में Anaemia है, अर्थात खून की कमी, जिसको साधारण भाषा में कहा जाता है।
कमी हो, हो जाती है। जी जी। आ, ये तो हुई कि Anaemia क्या है।
Anaemia कितने प्रकार के होते हैं, इसके बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए डॉक्टर Pushpa Pandey जी।
हाँ, Anaemia जो हमारे देश में होता है मेनली वो आयरन डेफिशिएंसी होता है, अर्थात आयरन की कमी के कारण, मेनली जिसको कहें न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, न्यूट्रिशनल जो कारण होता है, तो एक तो आयरन की कमी और दूसरा न्यूट्रिशन में जैसे कि बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है और फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी है, तो पर्निशियस Anaemia उसको हम नाम देते हैं, मेगलोब्लास्टिक Anaemia उसको कहा जाता है।
जी। जी।
तो एक तो न्यूट्रिशनल हो गया, दूसरा होता है एक जेनेटिक, जैसे कि थैलेसीमिया या सिकल सेल Anaemia जिसको कहते हैं, उसमें जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी रहती है।
जी। जी। हम्म।
तीसरा यह भी होता है कि अगर मान लो बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई, हेमरेजिक जिसको कहते हैं, कि हेमरेज के कारण अगर ब्लड की कमी हो जाती है या जो एक्यूट प्रॉब्लम हो जाती है, एक्यूट Anaemia भी होता है, क्रॉनिक भी होता है, एक्यूट भी होता है, तो हेमरेज के कारण जो होता है वो एक्यूट Anaemia होता है।
जी।
और कई कई क्रॉनिक इन्फेक्शन होते हैं, जैसे मान लीजिए मलेरिया है, हाँ, मलेरिया में भी बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी इसमें आयरन की भी कमी हो जाती है।
जी, जी। जी।
और साथ ही और भी अन्य कई कारण हैं, जैसे मान लीजिए किसी भी पेशेंट को किडनी प्रॉब्लम है, तो चूँकि किडनी से एक फैक्टर रिलीज होता है जिसको कहा जाता है एरिथ्रोपोइटिन, तो एरिथ्रोपोइटिन अगर उसमें ठीक से रिलीज नहीं होता है तो भी Anaemia हो सकता है।
जी, जी। जी। हम्म, हम्म।
कभी-कभी किस जो कैंसर हो जाता है, कैंसर के कारण भी होता है, या फिर एप्लास्टिक Anaemia, अर्थात बोन मैरो में कोई, या जो हड्डी होती है ना उसके अंदर भाग होता है उसको बोन मैरो कहते हैं, तो बोन मैरो में अगर कुछ डिस्टर्बेंस है और ठीक से सेल्स का प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा है तो भी Anaemia होता है।
जी। जी, जी। जी, जी। हम्म, हम्म। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, जैसे आपने बताया कि Anaemia के प्रकार, और अगर हम बात करें कारण की, तो ये किस कारण से ये समस्या Anaemia की समस्याएं आती हैं?
ये कारण तो जैसे हमने डिफरेंट जो टाइप्स बतलाए वो टाइप्स में कारण भी समाये हुए हैं, हाँ?
जी, जी। जी, जी।
जैसे कि न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी है कि आयरन की कमी के कारण, बी कॉम्प्लेक्स की कमी के कारण, फॉलिक एसिड कमी के कारण, जेनेटिक मतलब होता है कि पेरेंटल के कारण है, और जैसे तीसरे कारण हमने बताया कि इन्फेक्शन के कारण है, तो ये सब कारण और टाइप्स एक दूसरे में समाये हुए ही हैं।
जी, जी। जी, जी। जी, जी। अच्छा, अच्छा। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, जैसे आपने कारण की बात बताई, अब हम जानेंगे लक्षणों की बात, लेकिन उसके पहले एक और सवाल मेरे मन में आया कि ज़्यादातर Anaemia की पेशेंट महिलाएं होती हैं या महिलाओं को ज़्यादा Anaemia होता है, तो ऐसा क्या है?
जी। जी। हाँ, हाँ। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
जी।
कि महिलाओं को क्यों ज़्यादा होता है। एक तो हर मंथ मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, तो ब्लड लॉस होता है, तो उसमें आयरन डेफिशिएंसी हो ही जाती है।
हम्म, हम्म। जी।
और दूसरी बात जो होता है कि वो अपने डाइट का भी ध्यान नहीं रखते हैं, अपने रूटीन का ध्यान नहीं रखते हैं, सारे परिवार का ध्यान देती हैं लेकिन खुद ध्यान नहीं देती हैं, तो डाइट की डेफिशिएंसी के कारण होता है।
जी, जी।
और एक तीसरा जो कारण होता है, जैसे महिलाएं जब खेत में जाती हैं, हम्म, तो वो अगर चप्पल ना पहने हो तो हुकवर्म इन्फेस्टेशन जिसको कहते हैं, हुकवर्म जो इन-, अ, जिसके कारण वो पैर से चला जाता है और उससे भी वो डेफिशिएंसी, आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है।
जी। हम्म, हम्म।
तो आयरन डेफिशिएंसी एक मेन कारण है Anaemia का महिलाओं में।
अ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी के इसका स्ट्रेस भी एक कारण है।
स्ट्रेस डायरेक्ट कारण तो नहीं है, लेकिन इनडायरेक्ट कारण ज़रूर है।
जी।
तो आप जब कह ही रहे हो तो मुझे याद आ रहा है कि एक पेशेंट मेरे पास आई थी, वो एनीमिक थी काफ़ी और उसको प्रेगनेंसी भी थी, नाइन मंथ्स प्रेगनेंसी थी वो।
हम्म। जी। जी, जी।
तो वो आई और उसका हीमोग्लोबिन करीब चार ग्राम था।
जी।
चार ग्राम हीमोग्लोबिन था और आ, मैंने उससे पूछा कि भाई तुमने आयरन नहीं लिया और तुमने अपने डाइट का ध्यान नहीं दिया। तो बोली कि नहीं मैडम, एक तो मुझे प्रेगनेंसी नहीं चाहिए थी और दूसरी बात मेरी सास से मेरी पटती नहीं है, तो घर में इतना स्ट्रेस रहता है कि मुझे ना तो कुछ खाने पीने का मन करता है।
जी। हम्म, हम्म।
और उसने अपना पर्स खोला और पर्स में से आयरन टैबलेट निकाली। मतलब गवर्नमेंट इतना ज़्यादा महिलाओं पर भी ध्यान दे रही है और उसको आयरन सप्लाई करती है आंगनवाड़ी से, उसके पास पर मंथ उसके पास आयरन है और उसने रखा हुआ है लेकिन उसने खाया नहीं।
जी।
तो कहने का अर्थ कि इनडायरेक्ट तो बहुत इसका Anaemia का संबंध है ना कि अगर आपकी मेंटल हेल्थ अच्छी नहीं है, आपको स्ट्रेस है, तो आपको खाने की इच्छा भी नहीं होगी। तो जैसे कहा भी जाता है ना कि खुशी जैसी खुराक नहीं, तो जब खुशी नहीं है तो वो ना तो टैबलेट अच्छे से खाती है और ना तो बैलेंस डाइट लेती है, तो इनडायरेक्टली Anaemia हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। खुश रहना ज़रूरी है। जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये तो हुई कारणों की बातें, और आपने बताया कि ब्लीडिंग ज़्यादा होती है महिलाओं को तो उसमें भी Anaemia हो सकता है।
जी जी।
अभी हम आपसे जानना चाहेंगे कि इसमें लक्षण क्या होते हैं, कि हमें कैसे मालूम चले कि Anaemia हुआ है।
लक्षण हम्म हम्म ये हर महिला को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि Anaemia बहुत ज़्यादा कॉमन है। हमारे यहाँ लगभग 53% महिलाएं एनीमिक हैं और उनको पता भी नहीं चलता है कि वो एनीमिक हैं।
हम्म। जी। जी।
तो Anaemia की ग्रेड होती है। वैसे अगर साधारण भाषा में अलग-अलग डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, आई सी एम आर के अनुसार अलग-अलग लेवल है।
लेकिन अगर साधारण भाषा में देखा जाए कि तेरह ग्राम से अगर कम मेल्स में है तो Anaemia होगा और बारह ग्राम से कम है तो ये महिलाओं में है।
तेरह ग्राम से कम। जी। जी।
लेकिन प्रेगनेंसी में ये स्तर और कम हो जाता है क्योंकि हीमोडाइल्यूशन जिसको हम कहते हैं उसके कारण और ज़्यादा उनमें आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है क्योंकि हीमोडाइल्यूशन होता है। तो ग्यारह ग्राम से कम प्रेग्नेंट लेडीज़ में कहा जाता है। ग्यारह ग्राम से कम है तो माइल्ड होता है और फिर नाइन से कम हो जाता है तो वो मॉडरेट होता है, सेवन से जो कम होता है वो सीवियर Anaemia कहलाता है।
जी।
तो ये तो इनकी ग्रेडिंग होती है।
जी।
और जैसे जैसे ज़्यादा Anaemia होता है सिम्टम और ज़्यादा दिखाई देते हैं। माइल्ड Anaemia में हो सकता है कि पता ही ना चले, सिर्फ थोड़ी सी वीकनेस लगे, कमजोरी लगे और समझ ना पाए।
जी जी।
जब ब्लड टेस्ट ऐसे ही आप कराओ तो पता चलता है कि मुझे Anaemia है, मुझे समझ भी नहीं आ रहा था कि ये Anaemia है।
जी जी।
तो सिम्टम जो होते हैं पूरा शरीर के हर ऑर्गन उसमें असर होता है क्योंकि ऑक्सीजन सप्लाई कम हो जाती है।
जी।
तो अगर हम बच्चों में देखें या एडोलेसेंट एज में देखें कि अगर Anaemia उसमें होता है तो उस समय उनका आईक्यू भी कम होने लगता है, उनको समझ में नहीं आता है, उनकी मेमोरी पावर कम होने लगती है और स्कूल में उनका मन नहीं लगता है, ज़्यादा उदासी आने लगती है और पेरेंट्स को समझ में नहीं आता है कि ये बच्चा क्यों इतना एक्टिव नहीं है।
जी।
जैसे बाकी साधारण बच्चे खेलते हैं तो ये बच्चा क्यों नहीं जाता है और ये पढ़ने में इसका मन क्यों नहीं लगता है। ऐसे बहुत सारे बच्चों को लेकर हमारे पास आते हैं पेरेंट्स।
जी जी।
तो जब हम उनका ब्लड टेस्ट कराते हैं तो उनको Anaemia होता है।
जी।
तो एक तो उस पर एडोलेसेंट एज में असर होता है, फिर दूसरे हमारे सारे और भी ऑर्गन्स, अगर हम उनका कंजंक्टाइवा देखें यहाँ पर तो वो बिल्कुल बाकी अगर नॉर्मल आप पेशेंट्स का देखो, नॉर्मल महिलाओं का देखो तो वो पिंक रहता है और वो पेल हो जाता है, मतलब कि थोड़ा सा कलर उसका लाइट हो जाता है।
जी। चेंज हो जाता, लाइट हो जाता है।
जो जीभ होती है, जिह्वा, वो भी पिंक ना होकर बिल्कुल पेल दिखती है। कभी-कभी जो ओंठ जो होते हैं वो पेल हो जाते हैं। हम लोग को तो इतनी आदत हो गई है कि हम लोग तो दूर से देखकर पहचान जाते हैं कि एनीमिक है, है ना, क्योंकि बिल्कुल पेल लगता है और उनका शाइनेस ख़त्म हो जाता है और चलते समय उनको डिस्निया होता है, अर्थात सांस फूलने लगती है और धड़कन की महसूसता होती है।
जी जी। हम्म। जी।
लीवर भी कभी-कभी और भी ज़्यादा उस लीवर में भी असर आ जाता है। स्प्लीन, स्प्लीन खास बढ़ जाती है। अगर बहुत क्रॉनिक एनीमिक होते हैं तो उसमें भी स्प्लीन बढ़ जाती है और उसके जो पैरों में इडिमा आ जाता है। और दो तीन इडिमा मतलब होता है कि सूजन आना, कि उसमें सूजन आ जाता है ऐसे।
जी जी।
और साथ ही साथ और भी आ, कई प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे जिसको एनीमिक पेशेंट अगर वो है, उसको खून की कमी है, तो उसको बर्फ़ के प्रति एक अलग आकर्षण होता है।
जी।
जिसको पेगोफेजिया कहते हैं।
हम्म, हम्म।
तो ऐसे ही एक बार हमारे संपर्क में एक महिला आई, वो जब भी आती थी वो फ्रिज से बर्फ़ निकाल कर खाती थी। पहले तो मुझे समझ में नहीं आया, फिर मैंने सोचा कि हाँ ये हो सकता है Anaemia हो, क्योंकि उसमें बर्फ़ की इच्छा होती है। और उसका सचमुच जब हीमोग्लोबिन कराया तो उसका आठ ग्राम था।
जी।
और नेल्स नेल्स में भी चेंजेस आने लगते हैं। नेल्स जो होती है फ्लैट हो जाती है, बिल्कुल पेल हो जाते हैं, ब्रिटल होने लगते हैं। तो सारी बॉडी में ये बहुत सारे चेंजेस आते हैं जिसे हम समझ सकते हैं। अगर वीकनेस है बहुत ज़्यादा, आपको चलने में तकलीफ हो रही है, नींद भी, हाँ उससे नींद भी कभी कभी गायब हो जाती है, ऐसा होता है।
नींद नहीं आ रही है, हाँ जी। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपने बताया कि पैरों में स्वेलिंग आ जाना, सांस फूलना या धड़कन बढ़ जाना या नैन्स हमारे जो हैं वो रफ या पीले ब्रिटल हो जाना, तो ये आपने बहुत सारे सिम्टम आपने बताए।
रफ ब्रिटल हो जाते हैं, ब्रिटल हो जाते हैं। जी।
डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, एक और सवाल मेरे मन में है, क्या Anaemia जेनेटिक होता है?
बहुत, ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
जैसे कि हमने कारण पहले बताया था, एक जेनेटिक बताया था।
हम्म,
तो जेनेटिक होता है जो पेरेंटल होता है, वो आयरन डेफिशिएंसी उसका कारण नहीं होता है, ये पेरेंट से आता है।
जी। जी।
और इसमें दो मुख्य होते हैं, एक होता है थैलेसीमिया और दूसरा होता है सिकल सेल Anaemia.
जी।
तो ये दो मुख्य होते हैं जो पेरेंट्स के कारण आते हैं।
जी।
और इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कैसे पता लगे कि हमको थैलेसीमिया है या सिकल सेल Anaemia है।
जी। जी जी।
अगर हम देखते हैं कि हमारे पास पेशेंट आ रहे हैं और उनको हम आयरन देते हैं और आयरन के बाद भी उनका हीमोग्लोबिन नहीं बढ़ रहा है और बार बार वो कमी बनी जा रही है, तो फिर हम उनका टेस्ट कराते हैं।
जी। हम्म हम्म।
वैसे तो आजकल हर व्यक्ति को ये टेस्ट ज़रूर कराना चाहिए, बहुत सिंपल टेस्ट होता है, कोई ज़्यादा वो नहीं है, इसको इलेक्ट्रोफोरेसिस कहा जाता है।
जी।
क्योंकि जब भी हमारे पास पेशेंट आती है तो हम उसका हीमोग्लोबिन कराते हैं, तो जिससे हमें पता चलता है कि Anaemia है।
जी। जी जी।
और Anaemia के बाद अगर नहीं ठीक होता है तो फिर इलेक्ट्रोफोरेसिस कराते हैं। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस से हमको पता चलता है ये थैलेसीमिया है या सिकल सेल Anaemia है।
अच्छा।
तो जेनेटिक होता है।
डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, अगर माता पिता को Anaemia है तो जो उनका आने वाला बेबी है उसको Anaemia ना हो, इसका कोई इलाज है या उसको बचाया जा सकता है Anaemia से बच्चे को?
हाँ। हाँ। तो आयरन डिफिशियंसी तो आयरन अगर मदर लेती है तो वो बच्चे को भी सप्लाई होता है, बच्चा एनीमिक नहीं होता, उसकी ग्रोथ अच्छी होती है, ये उसको फ़ायदा तो होता ही है।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
लेकिन जो दूसरे आपने जो कारण बतलाए, जो जेनेटिक जैसा आपने पूछा था, तो जेनेटिक को जानना बहुत ज़्यादा आवश्यक है।
हम्म हम्म।
कि थैलेसीमिया जो होता है उसको हम थोड़ा सा अगर समझें तो बहुत अच्छा, क्योंकि अगर हमारे दर्शक भी समझें इस बात को तो बहुत अच्छा है, क्योंकि जांच कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि थैलेसीमिया में पेरेंट्स को अगर वो थैलेसीमिया कैरियर है, दो तरह का होता है, एक कैरियर होता है और एक दूसरा मेजर होता है।
जी जी।
तो मेजर प्रॉब्लम तो ज़्यादा एज तक, वैसे आजकल तो चालीस साल तक बचाया जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा एज नहीं होती। तो अगर दो कैरियर की मैरिज हो जाती है,
जी।
मदर की, मदर भी अगर थैलेसीमिया कैरियर है और फादर भी अगर थैलेसीमिया कैरियर है और दोनों की अगर मैरिज हो जाती है तो बच्चे को बहुत ज़्यादा संभावना हो सकती है कि थैलेसीमिया मेजर हो।
जी जी।
तो थैलेसीमिया जो कैरियर होते हैं, माइनर भी उसको कहते हैं, उनको कोई तकलीफ नहीं होती है, उनको पता भी नहीं चलता है कि मेरे को थैलेसीमिया है।
जी। जी जी।
हम्म? हमारे एक बहुत पहचान के एक डॉक्टर ही हैं, उस डॉक्टर को पैर में बहुत दर्द होता था, बहुत दर्द होता था और उसको Anaemia रहता था, ज़्यादा बहुत कम एनी, ऐसा नहीं था कि सीवियरली एनीमिक थी, लेकिन नौ दस से उसका बढ़ता ही नहीं था।
हम्म हम्म।
तो वो आयरन लेती रहती थी, चूँकि खुद ही डॉक्टर है तो बहुत सारी सैंपल में दवाइयाँ मिलती थी, वो अपना खाती रहती थी और सोचती थी पता नहीं दर्द क्यों होता, और बहुत सारे, और मेट्रो में रहती है, ऐसा नहीं कि कोई छोटे शहर में रहती।
हम्म हम्म। हम्म जी जी।
तो वो आयरन लेती जाती थी तो उसका हीमोग्लोबिन भी नहीं बढ़े, उसकी तकलीफ भी वो हो। फिर जब उसने, और उसके फैमिली में भी ऐसा नहीं है कि उसको, क्योंकि पेरेंट्स ने भी कराया ही नहीं था तो उसको पता भी नहीं था।
जी।
जब उसने टेस्ट कराया तो उसको पता चला थैलेसीमिया कैरियर है।
जी।
तो थैलेसीमिया कैरियर में कभी भी आयरन नहीं लेते हैं, उसके कारण उसको और नुकसान।
अच्छा।
थैलेसीमिया में और सिकल सेल Anaemia में हम उसमें फॉलिक एसिड देते हैं। तो जैसे आप पेरेंट्स की जो बात आप कर रहे हैं कि मान लीजिए बाई चांस दोनों की शादी होगी, वैसे तो आजकल हम सबको सलाह देते हैं कि शादी के पहले आप टेस्ट कराओ कि थैलेसीमिया सिकल सेल Anaemia तो नहीं है, और अगर है तो फिर शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बच्चे की संभावना है कि वो मेजर हो।
जी जी। जी जी। हम्म।
इसी तरह से सिकल सेल Anaemia का भी है। सिकल सेल Anaemia हमारे जान पहचान के दो डॉक्टर और दोनों बहुत अच्छे टॉपर अपने बैच के, लेकिन आदत हमारे इंडिया में तो कोई कराता ही नहीं है ना टेस्ट, किसी को आदत ही नहीं है कि थैलेसीमिया करा लो और सिकल सेल Anaemia करा लो, वो हीमोग्लोबिन ही करा लें वही बहुत बड़ी बात है।
जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म
तो ये जो सिकल सेल Anaemia जो होता है, अगर आप पहाड़ी एरिया पे जाओ जहाँ ऑक्सीजन थोड़ी कम है तो प्रेसिपिटेट हो जाता है, जिसको सिकल सेल क्राइसिस कहते हैं। तो जब दोनों वहाँ पर घूमने गए हुए थे, जब दोनों घूमने गए थे तो अचानक दोनों को बहुत दर्द होने लगा, कि हाँ यहाँ पे जोड़ों में दर्द, और दोनों को एक साथ दर्द हुआ, ये कि दोनों को पता नहीं था।
जी। हम्म हम्म।
फिर दोनों जब लौट कर आए तो जब टेस्ट कराया तो पता चला दोनों सिकल सेल कैरियर हैं।
तो इसलिए टेस्ट कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बाई चांस अगर शादी हो जाती है, दोनों की शादी हो गई, और जैसे अब डॉक्टर को बताया पता ही नहीं था, अब हो गई तो अब डाइवोर्स थोड़ी लेंगे इसके कारण।
जी। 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 क्या कर जी, जी।
तो जब प्रेग्नेंट होती है महिला तो उस समय इलेवन से लेके थर्टीन वीक तक एक टेस्ट होता है जिसको कोरियन बायोप्सी कहते हैं।
जी।
तो कोरियन बायोप्सी के द्वारा ये पता लगाया जा सकता है कि बच्चे को कैरियर है या मेजर है। कैरियर है तो फिर उसको हम कंटिन्यू करने देते हैं, और अगर मेजर प्रॉब्लम है, थैलेसीमिया मेजर है, तो फिर उसको एबॉर्शन की सलाह देते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
तो इसलिए ये हमारे दर्शकों को भी ये नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि थैलेसीमिया सिंधी समाज में बहुत ज़्यादा कॉमन है और सिकल सेल छत्तीसगढ़ साइड बहुत ज़्यादा कॉमन है।
अच्छा। अच्छा। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपने बताया कि कुछ टेस्ट कराना चाहिए, तो Anaemia है उसमें और भी और क्या टेस्ट हो सकते हैं?
हाँ। हाँ, Anaemia सबसे पहला जो बेसिक टेस्ट है वो तो हीमोग्लोबिन है, और हीमोग्लोबिन के साथ आजकल सिर्फ हम हीमोग्लोबिन नहीं कहते हैं, उसको सीबीसी कहते हैं, जिसमें कि और भी ज़्यादा पैरामीटर्स होते हैं, जैसे उस समय भी हम पता लगा सकते हैं कि किस तरह की कई वो मेगलोब्लास्टिक Anaemia तो नहीं है या कुछ दूसरे टाइप का इन्फेक्टिव Anaemia तो नहीं है, क्योंकि उसमें ये पता चल जाता है सेल्स के द्वारा कि उसमें आयरन की कमी है, क्योंकि सेल्स के टाइप्स बदल जाते हैं।
हम्म हम्म। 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 जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए सिर्फ हीमोग्लोबिन ना कराकर सीबीसी और फिर उसके बाद सीरम आयरन कराते हैं या सीरम फेरिटिन, और भी कई टेस्ट होते हैं। और जैसे कि हमने बताया कि इलेक्ट्रोफोरेसिस कराते हैं, जिससे हमको जेनेटिक ये पता चल जाता है। तो ये बेसिक हम टेस्ट ज़रूर कराते हैं।
अच्छा। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये तो हुई टेस्ट की बात, तो क्या Anaemia का कोई इलाज भी हो सकता है क्या?
हाँ बिल्कुल, Anaemia का तो इलाज होता ही है, ये तो ट्रीटमेंट है, लेकिन Anaemia का इलाज कारण पर निर्भर करता है।
जी। जी, कि उसको किस प्रकार का Anaemia है?
तो हाँ, किस प्रकार का Anaemia है, जैसे मान लीजिए आयरन डिफिशियंसी, हमारे देश में तो आयरन डिफिशियंसी ज़्यादा है ना,
हम्म हम्म हम्म।
तो आयरन डिफिशियंसी जो Anaemia होता है उसमें हम आयरन देते हैं। तो जो तीन ग्रेड हैं, मतलब माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर।
जी जी।
मतलब माइल्ड मतलब कि बहुत कम और उसमें थोड़ा सा ज़्यादा, और सीवियर मतलब बहुत ज़्यादा।
हम्म हम्म।
तो जो माइल्ड Anaemia होता है, आयरन डिफिशियंसी जो Anaemia होता है, उसमें हम उसको आयरन टैबलेट के रूप में देते हैं। तो आजकल बहुत अच्छी अच्छी टैबलेट्स आ गई हैं, है ना, तो वो टैबलेट देते हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
और आजकल प्रिवेंटिव मेजर के लिए गवर्नमेंट ने भी बहुत ध्यान रखा है।
जी।
स्कूलों में भी आयरन सप्लाई होता है हफ्ते में।
एक बार उसको आयरन टैबलेट दी जाती है। और जैसे कि एक वर्म एक कॉज है, वर्म के कारण भी आयरन कम हो जाता है, तो डीवर्मिंग भी किया जाता है।
हम्म हम्म जी। हम्म
जैसे एल्बेंडाजोल एक टैबलेट दी जाती है, वो एडोलेसेंट एज में दी जाती है, और प्रेग्नेंट लेडीज़ में भी हम सेकेंड ट्राइमेस्टर में, सेकेंड ट्राइमेस्टर मतलब कि तीन महीने के बाद उसको हम रूटीनली एक एल्बेंडाजोल ज़रूर देते हैं। फर्स्ट उसमें नहीं देते हैं, दूसरे में देते हैं।
हम्म
और आयरन जो है पूरे प्रेग्नेंट लेडीज़ को तो पूरे नाइन मंथ्स हम उसको सप्लाई करते हैं, हंड्रेड टैबलेट तो मिलती ही है।
हम्म
और अगर वो ग्रेड उसका ज़्यादा है, मान लीजिए माइल्ड में उसका कंट्रोल नहीं हो रहा है, माइल्ड के बाद मॉडरेट है अगर वो, तो मॉडरेट में फिर हम उसको इंजेक्शन फॉर्म में देते हैं।
हम्म
इंजेक्शन, और आजकल बहुत अच्छे अच्छे इंजेक्शन आए हैं, बहुत ही अच्छे आए हैं, और उनसे Anaemia ठीक हो जाता है।
अच्छा, इंजेक्शन।
जो सीवियर फॉर्म है, जो कि जैसे हमने बताया कि सात ग्राम से कम है, तो उसमें ब्लड देना पड़ता है। लेकिन आजकल हम ब्लड थोड़ा कम देते हैं, क्योंकि ब्लड देने के भी कई नुकसान हो गए हैं, क्योंकि एचआईवी आजकल बहुत ज़्यादा हो गया है, ऑस्ट्रेलिया एंटीजन बहुत ज़्यादा हो गया है, और एक ऐसा पीरियड कहलाता है, वैसे तो ब्लड टेस्ट करके दिया जाता है, एचआईवी भी टेस्ट किया जाता है, ऑस्ट्रेलिया एंटीजन भी टेस्ट किया जाता है, लेकिन एक ऐसा समय कहलाता है जिसको विंडो पीरियड कहते हैं।
हम्म। जी।
विंडो पीरियड अगर मान लीजिए कि आपका ब्लड हमको देना है, है ना, आपका ब्लड हमको देना है, और आप में एचआईवी टेस्ट भी हुआ, ऑस्ट्रेलिया एंटीजन किया, लेकिन एक ऐसा विंडो पीरियड आता है जिस समय वो पॉजिटिव नहीं आता है, लेकिन उस आपके अंदर वो रहेगा, वो रहेगा, तो विंडो पीरियड के मालूम नहीं चलता है, है ना।
जी जी। जी जी। अच्छा, मालूम नहीं चलता है। जी जी जी।
साधारण भाषा में कहें कि हमको पता ही नहीं चलता है वो, और वो आपके अंदर है लेकिन अभी एक्टिव फॉर्म में वो नहीं आया है।
जी। जी। जी।
तो अगर आपका ब्लड मेरे को चढ़ा दिया गया तो फिर मेरे को, मैं भी एचआईवी पॉजिटिव हो जाऊंगी, क्या हो जाऊंगी, ऑस्ट्रेलिया एंटीजन मेरे अंदर भी आ जाएगा।
जी। जी जी जी।
इसलिए जहाँ तक हो हम ब्लड को अवॉइड करते हैं। आजकल इंजेक्शन बहुत फॉर्म में आ गए हैं। तो ये तो हम आयरन डेफिशिएंसी Anaemia में देते हैं। और उसके साथ फिर जैसे जेनेटिक कॉज है, तो जेनेटिक में हम कभी भी आयरन नहीं देते हैं।
हम्म हम्म
जैसे थैलेसीमिया में और सिकल सेल Anaemia में दोनों में हम फॉलिक एसिड देते हैं।
हम्म।
और बाकी जो है, जो भी कारण होते हैं जिसके कारण से Anaemia है, तो अगर मान लीजिए मलेरिया है तो फिर हम मलेरिया उसका ट्रीट करते हैं।
जी।
और अगर कोई क्रॉनिक फीवर है, जो भी है, वो आप जब तक ठीक नहीं करोगे तब तक ये फिर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है।
नहीं होगी। डॉक्टर Pushpa Pandey ji, इसमें हमारी डाइट कैसी होनी चाहिए?
Anaemia का एक मुख्य कारण ही डाइट का प्रॉपर ना होना है।
हम्म।
और एक जो pernicious anaemia, megaloblastic anaemia vegetarians में ज़्यादा होता है, क्योंकि बी कॉम्प्लेक्स उसमें नहीं होता है, बी ट्वेल्व नहीं होता है।
हम्म।
तो यूजुअली मेगलोब्लास्टिक Anaemia बहुत ज़्यादा कॉमन है वेजिटेरियंस में, लेकिन हम नॉन वेजिटेरियन लेने की सलाह कभी नहीं देते हैं।
हम्म।
जितने फ़ायदे नहीं हैं उसने तो नॉन वेजिटेरियन में नुकसान है।
हम्म।
इसलिए ज़्यादा अच्छा तो ये है कि आप उसको टैबलेट फॉर्म में ले लो, तो अपने आप ही बी कॉम्प्लेक्स हो जाएगा।
जी। जी। जी।
और डाइट जो आयरन है, जो आयरन रिच फूड होते हैं, जैसे ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, और फल हैं जैसे अनार हैं, सब्जियां हैं, उसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में आयरन होता है, तो वो लेना चाहिए।
जी। जी।
और ड्राई फ्रूट्स हैं, उसमें डेट, डेट में भी होता है, तो उसमें भी आयरन होता है, तो वो लेने से, डेट लेने से काफ़ी हमने देखा है कि, तो खजूर कहते हैं, है ना, तो उससे भी आयरन काफ़ी अच्छे से बढ़ जाता है।
जी। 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 माना हमको डाइट में फ्रूट लेने हैं, प्रोटीन लेना है और जहाँ तक हो सके नॉन वेजिटेरियन नहीं लेना है, इसको अवॉइड करना है।
हम्म। और एक बात और ध्यान रखना है, जैसे हम वेजिटेबल्स और ये सब तो ले रहे हैं, तो अधिकतर खाने के बाद जो लोग नींबू आंवला लेते हैं, उससे बहुत फ़ायदा होता है।
जी जी। जी। अच्छा।
हीमोग्लोबिन बहुत जल्दी बढ़ जाता है, क्योंकि हीमोग्लोबिन में सिर्फ आयरन की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, विटामिन सी की आवश्यकता पड़ती है, दूसरे विटामिन की भी आवश्यकता पड़ती है, प्रोटीन की भी आवश्यकता पड़ती है।
जी।
तो विटामिन सी जब हम खाने के बाद लेते हैं, जैसे वैसे तो आजकल हम अल्कलाइन वाटर की ही बात करते हैं कि अगर आप नींबू डालो, नींबू के दो तीन ड्रॉप पानी में डालो तो वो पानी अल्कलाइन हो जाता है।
हम्म हम्म। जी। जी।
और खाने के बाद अगर नींबू लिया जाए या आंवला लिया जाए तो आयरन एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छा होता है, तो उससे हीमोग्लोबिन बढ़ता है।
जी।
एक बात का और ध्यान देना चाहिए कि कैल्शियम और आयरन दोनों एक साथ नहीं लेना चाहिए, दोनों एक साथ लेते हैं तो एब्जॉर्प्शन प्रॉपर नहीं होता है।
अच्छा। जी जी। आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, ये तो हुई डाइट की बात। आ, क्या इसमें कोई एक्सरसाइज भी ज़रूरी है Anaemia ठीक करने के लिए?
Anaemia में एक्सरसाइज का ऐसे डायरेक्ट तो रोल नहीं है, क्योंकि मेनली ये डाइट पे डिपेंडेंट होता है, और लेकिन हाँ कि जैसे इनडायरेक्ट रोल तो है ही कि उससे भी हैप्पीनेस बढ़ती है, और भूख अच्छी लगती है, खुशी होती है, तो हमारी डाइट प्रॉपर होती है।
जी। जी। जी जी। जी। प्रॉपर होती है। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे कि आपने पिछले एपिसोड में बताया कि मेडिटेशन की विशेष भूमिका रहती है हमारी बीमारियों को कम करने में या ख़त्म करने में। तो क्या Anaemia में भी इसका विशेष रोल है मेडिटेशन का?
बिल्कुल।
अच्छा।
आप डायरेक्ट कहो, इनडायरेक्ट कहो, क्योंकि डाइट डाइट हम अगर खुश रहते हैं तो अच्छी डाइट लेते हैं, अगर हम स्ट्रेस में रहते हैं तो फास्ट फूड लेते हैं, और फास्ट फूड एक बहुत बड़ा कारण है Anaemia का।
जी। जी। हम्म। जी।
तो हेल्दी डाइट आपके सामने, अगर आप खुश हो तो आपको इच्छा होगी कि हम फ्रूट्स खाएं। आप खुद ही सोचो कि तब अच्छा लगता है कि आज मुझे फल खाने का मन है, और वेजिटेबल्स खाने का मन है और मैं अपनी डाइट अच्छी रखूं।
जी।
लेकिन अगर मैं टेंशन में हूँ तो फिर वो मैं गुलाब जामुन खाऊंगी, है ना, और कुछ ऐसा खाऊंगी, फास्ट फूड खाऊंगी। तो ये मेडिटेशन से हमारा मन कंट्रोल रहता है, हम सारा उसको कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपने Anaemia के बारे में बहुत ही अच्छी सलाह दी और साथ में आपने बताया कि हमको डाइट भी अच्छी लेनी है और अगर Anaemia ज़्यादा है तो उसमें हम डॉक्टरी सलाह भी ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर पुष्पा पांडे जी।
नमस्कार।
किरण चाहे सूर्य की होती है चाहे आशाओं की, वो जीवन के अंधकार को समाप्त कर देती है, जो कि आपको एक बहुत ही सुंदर किरण मिली डॉक्टर पुष्पा पांडे जी से। और हम ये समझते हैं कि आप इस जो सलाह को सिर्फ सुनेंगे ही नहीं, इसको जीवन में धारण भी करेंगे। हम फिर मिलेंगे इसी के साथ। ओम शांति।
ओम शांति।